Welcome to the YouTube channel JK
यहाँ पर जो है मैंने कल एक जो है आपका सेक्रेटरीट की तरफ से नोटिस आउट हुआ था जो उसको अपलोड किया था मैंने कि आने वाले टाइम में आपको जो है jkssb के under health and medical education department की इतनी सारी पोस्टें जो है आपको देखने को मिल सकती हैं विद इन सिक्स मंथ, या फिर आप बोल लीजिए विद इन, या फिर आप बोल लीजिए नेक्स्ट ईयर आपको देखने को ये पोस्टें मिल सकती हैं। आपका इसकी जो है एंट्रेंस करवाया जाएगा और इतनी पोस्ट जो है वैकेंट हैं, ठीक है, वैकेंसी फिलअप की जाएंगी। लेकिन कुछ एक लोग हैं बीच में जिनको काफ़ी सारी दिक्कत होती है कि ये नोटिस फेक है या नहीं है। तो आप मान लीजिए कि जो सबसे पहले बोलते हैं कि ये नोटिस फेक है, अगर सेक्रेटरीट के नोटिस को आप फेक बोलते हैं तो भाई साहब आप महान हैं आप लोग। तो सबसे पहले जो है आप लोग ही जाकर फॉर्म फिलअप करेंगे, ठीक है। तो अगर फेक है, अगर आपको लगता है पोस्टें निकलेंगी, जब आउट होंगी नोटिफिकेशन jkssb out करेगी, फॉर्म फिलअप होंगे, आप लोग नहीं भरना, आप बैठना तब भी फेक ही होगा। तो सो छोड़िए, कुछ चार पांच लोगों के बोलने की वजह से हम जो है वीडियो डालना नहीं छोड़ देंगे। और अब अगर बाकी किसी हज़ार लोगों को अगर ये अच्छी लगती है तो चार पांच के लोगों के बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ जाता, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो है हमने कल एक कम्युनिटी पोस्ट डाली थी जिसमें कि आपके कमेंट देखने को मिले थे कि आपको सबसे पहले जो है स्टाफ नर्स का previous year question paper और जो है आपको सिलेबस चाहिए। तो किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने से पहले आपको सिलेबस पता होना चाहिए और सिलेबस आपके लिए ज़रूरी है। ये नोटिस मैंने आपके सामने इसलिए रखा है क्योंकि ये आपका पिछले साल का जो है आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर टू ऑफ 2021 की जो है आपकी एडवर्टाइजमेंट थी, जिसके अंडर जो है आपका फॉर्म वगैरह लगे थे health and medical education department के, और ये नोटिस आउट हुआ था जब एडवर्टाइजमेंट आउट हुई थी twenty six of March two thousand twenty one को, ठीक है। तो इसके बेस पर जो है आपको अब अगर पोस्ट सेम है तो सिलेबस भी सेम रहेगा, क्योंकि ना ही तो पोस्ट चेंज हुई है ना ही सिलेबस चेंज हुआ है। वापस jkssb वही रखी, कुछ एक न्यू टॉपिक्स ऐड हो सकते हैं दो चार मार्क्स के, बट मोस्टली सिलेबस आपका वही रहने वाला है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग होती है, ये सब तो आपको पता ही है जीरो पॉइंट टू फाइव की। Then हम नेक्स्ट बात कर लें आगे आपकी, तो ये देख लीजिए आपका जो है सिलेबस यहाँ पर दिया था, ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट कैडर का जो है आपका डिवीज़न कैडर या डिस्ट्रिक्ट कैडर करके बोल लीजिए आपका जीएमसी श्रीनगर, लगभग सारे डिपार्टमेंट का जो है जूनियर स्टाफ नर्स की जहाँ यहाँ पोस्टें थी उनके बेस उनके लिए यहाँ पर जो है सिलेबस है। तो पोस्ट एक ही है आपकी, तो सिलेबस भी सेम ही रहेगा। सबसे पहले जो है आपका ये सिलेबस किस किस के लिए जो है कौन कौन सी पोस्ट के लिए जो है आपका सेम है, मोस्टली दो चार छः पोस्टों का जो सिलेबस है वो कंबाइन रहता है। तो यहाँ पर जो है आपकी एंश्योर एच जो है आपका उसमें हमारा सिलेबस दे रखा है, और ये आपका tutor, clinical instructor, public health tutor, इनका और जूनियर स्टाफ नर्स का ये सिलेबस सेम रहेगा, ठीक है। तो चलिए आपको सीधा एंश्योर एच की तरफ ले चलता हूँ मैं, सिलेबस डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आपका एंश्योर एच में आ चुके हैं। यहाँ पर जो है आपका 120 मार्क्स का जो है आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा और 120 मिनट ही मिलेंगे आपको एग्जामिनेशन कंडक्ट करने के लिए, एग्जामिनेशन अपना देने के लिए। आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन हुआ था जब 2021 में लिया गया था, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था। Then आपका जो है सबसे पहले आपका यहाँ पर जो सिलेबस है वो है आपका एनाटॉमी का।
ठीक है। एनाटॉमी आपकी यहाँ पर इस है टेन मार्क्स की। एनाटॉमी में जो है आपका introduction of anatomical terms, skeleton system, muscular system, cardiovascular system, respiratory, digestive, excretory, nervous, endocrine, sense organ and reproductive system. लगभग ये आपके बारह टॉपिक हैं जो आपके यहाँ पर टेन मार्क्स के एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएंगे। Each MCQs contain one marks, ठीक है, और ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग है। अगर आपके चार क्वेश्चन गलत तो आपका जो एक सही होगा वो भी गलत, ठीक है। तो आपके जो एनाटॉमी पर जो है एमसीक्यूज लगभग हर एक टॉपिक के लिए जो है हम अपने चैनल पर आने वाले दिनों में अपलोड करते रहेंगे, वीडियो स्टार्ट कर देंगे बड़े ही जल्दी। जो है आपका जैसे स्केलेटन सिस्टम है तो इस पर आपको लगभग सौ से डेढ़ सौ एम सी क्यूज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे रहेंगे वो आपके लिए हम लाएंगे, उनकी वीडियोज़ अलग अलग अपलोड किया करेंगे। इसके बाद जो है आपने डिमांड करी थी आपके प्रीवियस ईयर जो आपका जो क्वेश्चन पेपर होता, देखिए क्वेश्चन पेपर तो नहीं मिलता है क्योंकि ऑनलाइन होता है जब, तो आंसर कीज़ होती हैं, तो हमारे पास आंसर की पड़ी हुई है। आंसर की जो है हम उस पर वीडियो बनाकर क्वेश्चन आंसर सब कुछ है उसमें। आपका जो पिछले साल पेपर हुआ था स्टाफ नर्स के लिए वो मैं अपलोड करूँगा एक दो दिन तक, ठीक है। तो अभी सिलेबस देख लीजिए। नेक्स्ट है आपका चैप्टर है, सॉरी टॉपिक है आपका कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग फर्स्ट, ये आपकी टेन मार्क्स की रहेगी। इसमें आपकी introduction of community health nursing, health assessment, principle of epidemiology and epidemiology methods, family health nursing care, family health care setting, then आपका है referral systems, record and reports, minor elements. देखिए मैं थोड़ा तेज़ तेज़ बोलता हूँ ताकि आपका टाइम कम लिया जाए वीडियो में, कम से कम टाइम लिया जाए, और उस वजह से जो है आपकी प्रोनाउंसिएशन अच्छे से नहीं हो सकती। दो ही काम हो सकते हैं, या तो वीडियो लंबी होगी या तो प्रोनाउंसिएशन अच्छे से होगी, तो उसके लिए सॉरी। बट नेक्स्ट जो है आपका फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग, ये आपका सबसे ज़्यादा मार्क्स कैरी करता है। यहाँ पर फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग जो है आपका लगभग ट्वेंटी फाइव मार्क्स जो है ये कंटेन करता है। इसमें आपका जो है introduction, care of patient, client, bed making, आपको बेड मेकिंग सारा पता होना चाहिए, सारा आना चाहिए। Maintenance of therapeutic environment, temperature, light, noise. Then आपका थर्ड यूनिट है यहाँ पर basing basic nursing care and need of patient, then assessment of patient client, ठीक है। देन हम फिफ्थ यहाँ पर आपके टॉपिक पर चलें तो यहाँ पर therapeutic nursing care and procedure जो है आपके एपेसिस। देखें आपके यहाँ पर जो सबसे पहले तो आपकी पूरी पूरी बुक दी हुई है, बुक के अंदर जो आपका सबसे पहले चैप्टर आते हैं, फिर आपके जो अंदर उसके सब टॉपिक्स हैं, ठीक है। आपको वो पूरा एग्जैक्ट बताया हुआ है कि कौन कौन से टॉपिक्स को आपको पढ़ना है और ध्यान से पढ़ना है। M C Qs M C Qs series भी स्टार्ट करेंगे हम आने वाले दिनों में। और यहाँ पर जो आपका सिक्स्थ चैप्टर है ये है basic need and care in special conditions, ठीक है नहीं। देन हम बात कर लें आपका उसके बाद चैप्टर आता है न्यूट्रिशन का, ये आपका पाँच मार्क्स का है, इंट्रोडक्शन और आपका क्लासिफिकेशन ऑफ फूड, इसमें से आपके पाँच ही एमसीक्यूज पूछे जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा। देन आपकी मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग वन आती है, इसमें आपको सारा पता होना चाहिए, इंट्रोडक्शन, नर्सिंग असेसमेंट। आप ओवरऑल देखेंगे तो आपकी जो पूरी पूरी बुक है उसका इंडेक्स ही यहाँ पर सिलेबस में दे दिया गया है, ठीक है नहीं। तो आप जब तक अपना प्रीवियस ईयर इसका पेपर नहीं देखेंगे तब तक आपको गेस नहीं होगा कि आ, कौन से टॉपिक और कौन से बुक में से कितना कितना जो है आपका पेपर आ रहा है, ठीक है। तो पेपर जल्दी ही अपलोड करेंगे हम। उसके बाद जो है आपको ये है पेडियाट्रिक नर्सिंग, ठीक है। इसमें आपका introduction, new born baby, then आपका है टॉपिक यूनिट थ्री है the healthy child, the infant, Health promotion during infant infancy, the toddler, the pre schooler, the schooler age, the adolescent. Then आपका यूनिट है नेक्स्ट द सिक चाइल्ड, ठीक है। देन उसके बाद आपका अलग एक सब्जेक्ट है यहाँ पर आपका mental health and psychiatric nursing, ये आपका टेन मार्क्स की रहेगी, ठीक है। देन इसमें आपकी पूरी introduction, history of psychiatric, community mental health, psychiatric nursing management. Then आपकी आती है नीचे मेडिकल नर्सिंग टू, ठीक है, medical nursing, medical surgical nursing second, ये आपकी, ये भी टेन मार्क्स की रहेगी पूरी, ठीक है। ये आप सिलेबस देख लें। उसके बाद आपकी रहेगी कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग टू, पहले कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग वन भी है, टू भी है, और मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग वन भी है और टू भी है आपकी, ठीक है। Health system in India, organisational setup, health care services in India, health planning in India. Community health nursing के जो इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ के आपके जो प्रोग्राम वगैरह हैं, ये हेल्थ सिस्टम इन इंडिया, आपके कौन सा प्रोग्राम कब लॉन्च हुआ, किसको क्या बोलते हैं, वो दो वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी हैं। आपकी लगभग उसमें हंड्रेड एम सी क्यूज़ हैं, हंड्रेड गोल्डन पॉइंट्स हैं, वो बेसिक थे तो ज़रूरी भी थे, इसलिए मैंने अपलोड कर दिए थे वो पहले ही। देन आपकी आती है मिडवाइफरी, मिडवाइफरी आपकी है यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स की, ठीक है। मिडवाइफरी और आपकी जो है ऊपर यहाँ पर ट्वेंटी फाइव मार्क्स की है आपकी फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग। ये दो टॉपिक आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, इन इन पर सबसे ज़्यादा आपको जो है फोकस करना है, ठीक है। और इस सिलेबस की जो है आपको पीडीएफ मिल जाएगी हमारे Telegram channel पर, ठीक है, आप उसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। सिलेबस अपने सामने रख लीजिए, और जो जो एम सी क्यूज़ हम अपलोड करते जाएंगे वो आप साथ साथ नोट डाउन करते भी रहिएगा। और कुछ अगर न्यू चाहिए होगा आपको, अगर कोई सजेशन है आपके पास, कुछ अच्छा हमें बता सकते हैं इंप्रूवमेंट के लिए, कुछ मटेरियल चाहिए आपको, किसी और पोस्ट के लिए सिलेबस चाहिए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपको विद इन टू और थ्री डेज़ आपको सिलेबस वो प्रोवाइड हो जाएगा। सारी पोस्ट के लिए जो है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं मिल सकते, एक फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए और एक आपकी स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए, दो की जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पड़े हुए हैं हमारे पास, वो हम अपलोड कर देंगे। और अगर किसी के पास अलग अलग पोस्ट की जो है आपकी आंसर की अभी तक सेव है आपके पास, पिछले साल की किसी ने एग्जामिनेशन दिए हों, तो अगर आप वो हमें सेंड कर देंगे तो सबकी बड़ी ही हेल्प हो जाएगी। आप हमें Telegram channel, चैनल पर शेयर कर सकते हैं, ठीक है। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेंगे, कोई भी लेटेस्ट अपडेट होगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Thank you so much.